दिनांग 3 फरवरी 2022 को सायंकाल लगबग 5 बचकर 20 बजे श्री असदुद्दिन ओवेसी सांसद लोकसबा किठोर मेरट उत्तरप्रदेश के जन्सम पर कारेकम करने के बाद दिल्ली लोट रहे थे जब उनका काफला छीजारसी टोल प्लाजा निशनल हाइवे 9 धाना पिल्खुवा जन्पध हापूर उत्तरप्रदेश से गुजराह था दो अग्यात व्यक्तियों द्वारा उनके काफले पर गोलिया चलाईगी इस घटना में स्री ओवेसी सुरक्सित बज गए लेकिन उनके वहान के निचले हिस्से में तीन गोलियों के निशान दिखाई दे उक्त घटना को तीन गवाहो द्वारा देखा भी गया इस संदर में एक प्रथम सुचना रिपोर्ट अपराद संख्या 45 बटा 22 अंतरक धारा 307 भारतियत डंड सहिता और धारा 7 अपरादिक कानून संसोधन अधिनियम 1932 धाना पिलखुआ जनपध हापुड में पंजिकरूत किया गया और इसकी विवेचना की जा रही है स्री ओवेसी का जनपध हापुड में पूर्व से कोई कारेक्रम नियत नहीं था और नहीं आवा गमन के बारे में कोई पूर्वसुतना जिल्ला नियतरन कक्स को भेजी गई था स्री ओवेसी गटना के प्रस्चात सुरक्सित दिल्ली वापिस पहुँच गए जनपध के वरिष्ट अधिकारियों द्वारा घटना सल का निरिक्षन किया गया विवेचना के क्रम में स्थानिय पूलिस ने त्वरित कार्यवाही करते हुए दो अभियुक्तों को घिरबतार किया और उनसे दो अनधिकृत पिस्टल प्रत्येक से एक-एक और एक अल्टो कार की बरामत की गई है गटनास्तल और वहन का फोरेंशिक्स टीम द्वारा सुक्समत्या से जांच किया जा रहा है और साक्ष एकत्रित किये जा रहे हैं, दोनो अभियुक्तों से उत्तरपदेश पुलीस द्वारा पुश्टाच की जा रहे हैं जनपद में कानून और व्यवस्ता की स्थिती, नियंत्रण में और सामान्य हैं कड़ी सतरक्ता भी बरती जा रहे हैं कैंद्रिया गुरु मंत्राले द्वारा तुरंती राज्य सरकार से डिपोर्ट प्राप्त की गई है पहले भी कई मौकों पर कैंद्रिया शुरक्सा एजंचियों के खत्रे के आकलन के आधार पर श्री ओवेसी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए केंद्र सरकार ने निर्देश जारी किये हैं लेकिन श्री ओवेसी द्वारा सुरक्षा लेने की लिए अनिच्छा के कारण दिल्ली पुलिस और तेलंगणा पुलिस उन्हें सुरक्षा देने का प्रयास सफल नहीं हो पाए स्री ओवेसी के खत्रे का पुना मुल्यांकन कराय गया है और खत्रे के आकलन के आधार पर उनका दिल्ली में बुलेट प्रूप कार के साथ अखिल भारतिय स्तर पर केंद्रे रिजव पूलिस बलकी जैड स्रेने की सुरक्षा प्रदान गी गई है मेरा बक्तवे समाप्त हुआ मगर हमारे पास जो मौखिक सुचना ए स्री ओवेसी के द्वारा भेजी गई उन्होंने अभी भी सुरक्षा लेने से इनकार किया है मैं सदन के माध्यम से स्री ओवेसी को विनंती करना चाहूंगा कि वो ततकाल सुरक्षा ले ले और हम सब की चि